Good day to all of you. आज की क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा। आपने Writer 2 के भाग में जो भी सीखा है उन सभी ऑप्शन में से कुछ ऑप्शन को दिया जाएगा, जिन्हें आपको एक एक करके उस ऑप्शन का अभ्यास करके अपने टीचर को दिखाना है। टेस्ट शुरू करने से पहले कुछ आवश्यक बातें। टेस्ट के लिए केवल 45 मिनट का समय दिया जाएगा। कोई भी छात्र एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे। अगर कोई छात्र ऐसा करते हुए पकड़ा जाता है तो वह टेस्ट से बाहर कर दिया जाएगा। हर एक ऑप्शन के बाद आपको उस ऑप्शन का वीडियो दिखाया जाएगा, जिसके द्वारा आप सभी अपने आंसर को मिला सकते हैं, जिससे कि आपको यह पता लग जाएगा कि आपने उस ऑप्शन का सही प्रकार से अभ्यास किया है या नहीं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। आइए टेस्ट शुरू करते हैं। सामने दिए गए लाइन को टाइप करें और फिर उसे 10 बार कॉपी पेस्ट करें और अपने टीचर को दिखाएं। आइए वीडियो को देखकर जानते हैं आप सबने कॉपी पेस्ट सही प्रकार से किया है या नहीं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कॉपी पेस्ट कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कॉपी पेस्ट करने से पहले आप सभी को अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होता है। सेलेक्ट करने के लिए आप सभी जैसे कि जानते हैं अलग-अलग प्रकार की विधि है। आप शॉर्टकट कमांड के द्वारा भी सेलेक्ट कर सकते हैं, माउस या टचपैड के द्वारा भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड के द्वारा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको जो भी विधि याद हो उसके द्वारा आप सभी इस लाइन को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अब आप कॉपी करें। जैसे कि आप सभी जानते हैं कॉपी करने के दो विधि हैं। तो आप सभी अपने पॉइंटर को एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद कॉपी लिखे हुए ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को लेकर आएंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किया हुआ लाइन कॉपी हो जाएगा।
अब आपको पेस्ट करना है तो आप पेस्ट भी दो तरीके से कर सकते हैं, एक शॉर्टकट कमांड के द्वारा और दूसरा स्टेप वाइज। अब जो आपने ये सेलेक्ट किया है इसको हटाना होगा। इसके लिए आप सभी यहाँ पे अपने पॉइंटर को रखें या फिर शॉर्टकट कमांड का उपयोग करेंगे तब भी ऐसे ही क्लिक कर दें। और फिर क्योंकि हमें अगले लाइन में पेस्ट करना है तो आप एंटर बटन का उपयोग करेंगे। उसके बाद आप पेस्ट की शॉर्टकट कमांड जो कि कंट्रोल प्लस वी होती है उसका उपयोग करेंगे, जिससे कि एक लाइन पेस्ट हो जाएगी। फिर अब आप एंटर बटन का उपयोग करेंगे, फिर पेस्ट का कमांड का उपयोग करेंगे, जिससे कि एक और लाइन आ जाएगी। फिर एंटर बटन का उपयोग करेंगे, फिर पेस्ट, फिर एंटर बटन का उपयोग करेंगे, फिर पेस्ट कर देंगे। इस तरह से हम शॉर्टकट कमांड के द्वारा पांच लाइन को पेस्ट कर लेंगे। अब आप स्टेप वाइज के द्वारा पेस्ट करेंगे। इसके लिए भी आपको अगले लाइन में चाहिए तो एंटर बटन का उपयोग करेंगे और फिर अपने पॉइंटर को एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे और फिर पेस्ट पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक और लाइन आ जाएगी। फिर अब आप एंटर बटन का उपयोग करेंगे, एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर जाएंगे, उसके बाद पेस्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक और लाइन पेस्ट हो जाएगा। फिर एंटर बटन का उपयोग करेंगे, अगले लाइन में आ जाएंगे, उसके बाद एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर पेस्ट पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक और लाइन आ जाएगा। फिर एंटर बटन का उपयोग करेंगे, एडिट पे जाएंगे, पेस्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक और लाइन आ जाएगा। फिर एंटर बटन का उपयोग करेंगे, एडिट पे जाएंगे और पेस्ट पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका यह लाइन अब कॉपी पेस्ट हो गया। तो इस तरह से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग क्यों करते हैं? अगर आप कोई लिस्ट बनाना चाहते हैं और लाइन के आगे अलग-अलग प्रकार के सिंबल लगाना चाहते हैं तो बुलेट्स का उपयोग करेंगे। बुलेट से आप हर एक लाइन के आगे बुलेट लगा सकते हैं। अगर आप लाइन के आगे नंबर लगाना चाहते हैं तो नंबरिंग का उपयोग करेंगे। अब आप सभी अपने कॉपी किए हुए पहले लाइन पर बुलेट्स लगाकर दिखाएं और दूसरी लाइन पर नंबरिंग को लगाएं। आइए वीडियो को देखकर जानते हैं कि आप सबने बुलेट्स और नंबरिंग सही प्रकार से लगाया है या नहीं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बुलेट्स एंड नंबरिंग का उपयोग कैसे करते हैं या इसे कैसे इंसर्ट करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को जहाँ पे आपको बुलेट्स इंसर्ट करना है वहाँ पे लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको पहले लाइन पे बुलेट्स इंसर्ट करना है तो आप अपने पॉइंटर को पहले लाइन के आगे यहाँ पे लाएँ और फिर यहाँ पे क्लिक कर दें, जिससे कि अब आपका कर्सर पहले लाइन के आगे आ जाएगा। क्योंकि आपको बुलेट इंसर्ट करना है तो आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब इस बॉक्स के अंदर आप सभी अपने पॉइंटर को बुलेट्स एंड नंबरिंग लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे और फिर यहाँ पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर बुलेट्स और नंबरिंग के अलग अलग टाइप्स अवेलेबल हैं, यानी कि मौजूद हैं। अब इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे उसे आप सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और फिर आप ओके कर दें, जिससे कि आपके पहले लाइन पर बुलेट्स इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप बुलेट्स को इंसर्ट कर सकते हैं। अब इसे क्लोज करना है तो यहाँ पे पॉइंटर को लेकर आए और इस पर क्लिक कर दें, जिससे कि यह क्लोज हो जाएगा। अब आपको नंबरिंग इंसर्ट करना है अगले लाइन में, यानी कि दूसरे लाइन में। तो नंबरिंग के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को दूसरे लाइन पर लेकर आएँगे या अपने कर्सर को दूसरे लाइन पर लेकर आएँगे, दूसरे लाइन के आगे यहाँ पे रखेंगे और फिर आप अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद बुलेट्स एंड नंबरिंग लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको नंबरिंग टाइप लिखे हुए ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, जो कि यहाँ पे है। अब इसे सेलेक्ट कर लेंगे, जिससे कि नंबर के टाइप्स आ जाएँगे। अब इनमें से आपको जो भी नंबर के टाइप्स या स्टाइल जो आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके पर क्लिक कर दें, जिससे कि नंबर इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप बुलेट्स एंड नंबरिंग का उपयोग कर सकते हैं। इसे क्लोज करना हो तो यहाँ से क्लोज कर दें।
क्या आप सभी बता सकते हैं चेंज केस क्या होता है? चेंज केस की मदद से आप अपने लिखे हुए पैराग्राफ को या लाइन के वर्ड को अलग-अलग प्रकार के फॉर्मेट में ला सकते हैं, जैसे कि capital letter, small letter, toggle case इत्यादि। अब आप तीसरी लाइन को अपर केस में चेंज करके दिखाएँ, फिर चौथी लाइन को टॉगल केस में चेंज करके दिखाएँ, फिर पांचवी लाइन को सेंटेंस केस में चेंज करके दिखाएँ। आइए अब वीडियो को देखकर जानते हैं कि चेंज केस के ऑप्शन का अभ्यास सही प्रकार से किया है या नहीं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि चेंज केस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी उस लाइन को सेलेक्ट करेंगे जिस लाइन में आपको चेंज केस के विकल्प के विकल्पों का उपयोग करना है। जैसे मान लीजिए हमें तीसरे लाइन को अपर केस में चेंज करना है, तो हम तीसरे लाइन को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तीसरे लाइन को हमने पॉइंटर के द्वारा सेलेक्ट किया। आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर जाएंगे और इसके अंदर अब अपर केस लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे और फिर यहाँ पे क्लिक कर देंगे, जिससे कि तीसरे लाइन के सारे वर्ड्स कैपिटल लेटर में आ जाएंगे। तो इस तरह से आप तीसरे लाइन को अपर केस में चेंज कर सकते हैं। अब आइए अगले लाइन को टॉगल केस में चेंज करते हैं। फिर से अब आप चौथे लाइन को सेलेक्ट करेंगे। आप इसे अपने टच पैड या माउस के द्वारा सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे और फिर चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर जाएंगे और अब अपने पॉइंटर को आए हुए बॉक्स के अंदर लेकर आएँगे और इस बॉक्स के अंदर आप टोगल केस को ढूंढेंगे और वहाँ पे पॉइंटर ले जाकर क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका चौथा लाइन टोगल केस में आ जाएगा। अब आइए पांचवें लाइन को सेंटेंस केस में चेंज करते हैं। आप सभी अपने इस पांचवें लाइन को सेलेक्ट करें, उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर जाएंगे और सेंटेंस केस लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि यह सेंटेंस केस में चेंज हो जाएगा। इस तरह से आप सेंटेंस केस का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप सभी बता सकते हैं ब्लिंकिंग ऑप्शन से क्या होता है? ब्लिंकिंग का उपयोग आप अपने टेक्स्ट को ब्लिंक कराने के लिए करते हैं। जब आप इसका उपयोग करेंगे तो आपकी टेक्स्ट बार-बार आने और जाने लगेगी। अब आप सभी सिक्स्थ लाइन में ब्लिंकिंग ऑप्शन का उपयोग करें और फिर अपने टीचर को दिखाएं। आइए अब विडियो को देखकर ब्लिंकिंग का उपयोग करना सीखते हैं। आइए अब विडियो को देखकर सीखते हैं कि ब्लिंकिंग विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को सिक्स्थ लाइन को ब्लिंकिंग कराना है तो आप सिक्स्थ लाइन को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि विडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप फॉन्ट इफेक्ट लिखे हुए ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर आप ब्लिंकिंग लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढेंगे और फिर उस ऑप्शन पे ऐसे क्लिक कर देंगे, जिससे कि सही का निशान आ जाएगा, यानी कि टिक का निशान आ जाएगा, और फिर आप ओके पर क्लिक कर देंगे।
जिससे कि आपका सिक्स्थ लाइन ब्लिंक होने लगेगा, जैसे कि आपको विडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप ब्लिंकिंग विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप सभी बता सकते हैं ओवरलाइन और ओवरलाइनिंग कलर से क्या होता है? ओवरलाइन से आप अपने पैराग्राफ या लाइन के ऊपर लाइन दे सकते हैं। ओवरलाइनिंग कलर से आप पैराग्राफ या लाइन के ऊपर दिए गए ओवरलाइन का कलर चेंज कर सकते हैं। अब आप सभी सातवें लाइन पे ओवरलाइन करके दिखाएँ और फिर उसके कलर को चेंज करें। आइए अब विडियो को देखकर अपने आंसर को सही करें। आइए अब विडियो को देखकर सीखते हैं ओवरलाइनिंग का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आपको सातवें लाइन पर ओवरलाइनिंग ऑप्शन का उपयोग करना है। तो इसके लिए आप सभी सातवें लाइन को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि विडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे। फिर आप कैरेक्टर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर फॉन्ट इफेक्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर फॉन्ट इफेक्ट पहले से ही है तो अब इस बॉक्स के अंदर आप ओवरलाइनिंग लिखे हुए ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे या आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे, जिससे कि ओवरलाइनिंग के अलग-अलग के प्रकार ओपन होंगे। इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर लें और फिर उसके बाद आप ओके लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि सातवें लाइन के ऊपर ओवरलाइनिंग हो जाएगा। क्योंकि अब आपको इसके कलर को चेंज करना है जो आपने ओवरलाइन किया है, इसके लिए फिर से आप इस लाइन को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, फिर कैरेक्टर पर क्लिक करें। उसके बाद ओवरलाइन कलर लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर आएँ। अब यहाँ पर क्लिक करें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग प्रकार के कलर मौजूद हैं। इनमें से आपको जो भी कलर अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट कर लें।
और फिर ओके कर दें। जैसे कि आपके ओवरलाइन का कलर चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको विडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप ओवरलाइन या ओवरलाइनिंग कलर का चेंज कर सकते हैं। क्या आप सभी पैराग्राफ के बॉर्डर के बारे में जानते हैं कि यह क्या होता है? बॉर्डर के उपयोग से आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ के चारों तरफ बॉर्डर यानी लाइन ला सकते हैं। इससे आपकी टेक्स्ट या पैराग्राफ लाइन के अंदर आ जाएगा और फिर आप उसे बॉर्डर के बाहर टाइप नहीं कर सकते हैं। आप चाहें तो बॉर्डर की लाइन के साइज और उसके कलर को बदल भी सकते हैं। अब आप सभी अगले लाइन में चारों तरफ बॉर्डर को सेट करके दिखाएं। उसके बाद आप इसके लाइन के स्टाइल को चेंज करें। फिर अब इस लाइन के कलर को चेंज करें। आइए अब विडियो को देखें। आइए अब विडियो को देखकर सीखते हैं कि बॉर्डर का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको इस लाइन पर बॉर्डर लगाना है तो आप सभी इस लाइन को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको विडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर आप पैराग्राफ लिखे हुए ऑप्शन पर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इस बॉक्स के अंदर आप बॉर्डर लिखे हुए ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को ले जाएंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्योंकि हमें चारों तरफ इस लाइन के बॉर्डर लगाना है तो हम सेट ऑल फोर बॉर्डर को सेलेक्ट करेंगे, फिर ओके कर देंगे, जिससे कि इस लाइन के चारों तरफ बॉर्डर सेट हो जाएगा इस तरह से। अब इसके स्टाइल को चेंज करना है, बॉर्डर के स्टाइल को चेंज करना है। आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर आप पैराग्राफ लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद अब इस लाइन के स्टाइल को चेंज करेंगे जो कि यहाँ पर है। इसे नीचे ड्रैग करके लाएंगे तो और भी बहुत सारे लाइन के स्टाइल आपको दिखेंगे। इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके कर दें।
तो वह आपके लाइन का स्टाइल हो जाएगा बॉर्डर के। अब आपको इसके कलर को चेंज करना है। तो फिर से अब आप अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें, फिर पैराग्राफ पर क्लिक करें। उसके बाद आप कलर लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर आए यहाँ पे और क्लिक करें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप इसे ऐसे नीचे ड्रैग करेंगे तो बहुत सारे कलर आपको दिखेंगे। अब इन बॉक्स के अंदर जो भी कलर आपको अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके कर देंगे तो वह कलर आपके बॉर्डर के लाइन पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप बॉर्डर को सेट कर सकते हैं। क्या आप सभी जानते हैं पैराग्राफ की शैडो से क्या होता है? शैडो से आप अपने पैराग्राफ के लाइन पर या फिर पैराग्राफ शैडो सेट कर सकते हैं। शैडो की मदद से आप कितनी दूर तक और शैडो की आप डिस्टेंस भी बढ़ा सकते हैं और शैडो का कलर भी चेंज कर सकते हैं। अब आप सभी अगले लाइन पर शैडो को सेट करके दिखाएँ। उसके बाद इसके डिस्टेंस को 0.40 सेंटीमीटर करें, फिर शैडो के कलर को चेंज करें। आइए अब विडियो को देखें। आइए अब विडियो को देखकर सीखते हैं कि शैडो का उपयोग कैसे करते हैं। आपको जिस लाइन पर शैडो लगाना है उस लाइन को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको विडियो में दिखाया जा रहा है। इस लाइन को सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, फिर पैराग्राफ लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद बॉर्डर लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर शैडो स्टाइल पर जाएंगे। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के शैडो दिए गए हैं, इनमें से किसी एक शैडो को हम सेलेक्ट कर लेंगे और फिर ओके कर देंगे। तो इस तरह से शैडो को सेट कर सकते हैं या इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको शैडो का डिस्टेंस बढ़ाना है तो आप फिर से अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे, पैराग्राफ पर क्लिक करेंगे, बॉर्डर्स पे क्लिक करेंगे, शैडो स्टाइल के अंदर डिस्टेंस लिखे हुए ऑप्शन पर आएँगे। नीचे से यहाँ से डिस्टेंस कम होता है और ऊपर वाले से डिस्टेंस बढ़ता है, क्योंकि हमें 0.40 डिस्टेंस करना है तो इसको ऐसे क्लिक करते रहेंगे जब तक आपका 0.40 डिस्टेंस ना आ जाए। अगर ज़्यादा बढ़ जाए फिर इसे नीचे से कम कर लेंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे आपके शैडो का डिस्टेंस बढ़ जाएगा। ध्यान रहे, अगर आपका लाइन अनसेलेक्ट हो जाता है या यह लाइन आपका अनसेलेक्ट नहीं होना चाहिए, अनसेलेक्ट हो जाए तो दोबारा से आप इसे सेलेक्ट कर लें, क्योंकि अब इससे शैडो का कलर चेंज करना है। तो आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, पैराग्राफ पर क्लिक करें, बॉर्डर्स पर क्लिक करें और फिर शैडो स्टाइल के अंदर कलर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करें और इसे ऐसे नीचे की तरफ ड्रैग करें। इसमें आपको जो भी कलर अच्छा लगे या जो भी आपको पसंद हो उसे सेलेक्ट करें और फिर ओके पर क्लिक कर दें, जिससे कि शैडो का स्टाइल, शैडो का कलर, शैडो का डिस्टेंस, अब यह तीनों शैडो का स्टाइल चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप शैडो का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि टेबल क्या होती है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? टेबल रो और कॉलम से मिलकर बनती है। यह आपके मैथ के नोटबुक की तरह दिखाई देती है, जिसके अंदर बहुत सारे बॉक्स होते हैं। टेबल का उपयोग बहुत से कार्यों के लिए करते हैं, जैसे कि लिस्ट बनाने के लिए, ऑफिस के कार्यों के लिए, रिपोर्ट कार्ड, कैलेंडर, स्टूडेंट के मार्क्स या उनके डिटेल इत्यादि बनाने के लिए करते हैं। अब आप सभी फाइव बाई फाइव का एक टेबल बनाएँ और उसके अंदर स्टूडेंट के रिकॉर्ड तैयार करें। आइए अब वीडियो को देखकर टेबल को बनाएं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल को कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि हमें अब इस पैराग्राफ या इस दस नौ लाइन जो भी लाइन है आपने टाइप किया है, उस लाइन के नीचे अपने कर्सर को लेकर आएंगे जहाँ पे हमें टेबल इंसर्ट करना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें, फिर इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करें या अपने पॉइंटर को लेकर आए, फिर उसके बाद टेबल लिखे हुए ऑप्शन पे जाएँ और क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आप कितने कॉलम और कितने रो देना चाहते हैं वह डिफाइन करें। जैसे कि हमें फाइव बाई फाइव का टेबल क्रिएट करना है, इसका मतलब होता है कि पाँच कॉलम और पाँच रो वाली टेबल को इंसर्ट करना है। तो हम यहाँ पर ऊपर पे क्लिक करेंगे जिससे कि टेबल कॉलम की संख्या बढ़ेगी। पाँच पे आने के बाद इसे रोक देंगे, फिर हम पाँच रो भी करेंगे। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि टेबल इंसर्ट हो जाएगा। इस तरह से आप टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। अब इसके अंदर आपको स्टूडेंट के रिकॉर्ड तैयार करने हैं। पहले सेल में नेम, फिर दूसरे सेल में अपने पॉइंटर या कर्सर को लेकर आएंगे। उसके बाद रोल नंबर टाइप करेंगे, फिर अगले सेल में जाएंगे, सब्जेक्ट के नाम लिखेंगे, फिर अगले सेल में जाएंगे, सब्जेक्ट के नाम लिखेंगे, फिर अगले सेल में जाएंगे, सब्जेक्ट के नाम लिखेंगे। उसके बाद अपने पॉइंटर से नेम वाले नीचे सेल में यहाँ पे लेकर आएंगे और यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब आप स्टूडेंट का नाम लिखेंगे, फिर नीचे लेकर आएंगे अपने पॉइंटर को या कर्सर को, फिर स्टूडेंट का नाम टाइप करेंगे, फिर नीचे वाले सेल में लेकर आएंगे और स्टूडेंट का नाम टाइप करेंगे, फिर नीचे वाले सेल में लेकर आएंगे और स्टूडेंट का नाम टाइप करेंगे।
उसके बाद अब आप रोल नंबर टाइप करेंगे, जिसके लिए आप अपने पॉइंटर को रोल नंबर के नीचे वाले सेल में लेकर आएँगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर आप रोल नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद फिर नीचे वाले सेल में लेकर आएँगे, रोल नंबर टाइप करेंगे। तो इस तरह से रोल नंबर भी टाइप हो जाएगा। अब आप मैथ्स के मार्क्स देंगे, यहाँ पे अपने पॉइंटर को लेकर आएँगे, क्लिक कर देंगे। अब जो भी मार्क्स हो मैथ के, उस मार्क्स को आप टाइप करेंगे। फिर नीचे लेकर आएँगे सेल में, मार्क्स को टाइप करेंगे मैथ का, फिर टाइप करेंगे। उसके बाद हिंदी के मार्क्स को टाइप करेंगे। अपने पॉइंटर को हिंदी के नीचे वाले सेल में लाएँगे और फिर मार्क्स को टाइप कर देंगे। फिर अब इंग्लिश लिखे हुए ऑप्शन के नीचे वाले सेल में पॉइंटर को रखेंगे और क्लिक कर देंगे। अब इंग्लिश के मार्क्स को टाइप करेंगे। इस तरह से आप टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। अब आप सभी अपने लास्ट कॉलम के आगे एक और कॉलम इंसर्ट करके दिखाएँ और फिर इस कॉलम के अंदर एक स्टूडेंट के टोटल मार्क्स एंट्री करें। अब आप सभी वीडियो को देखकर एक नई कॉलम को इंसर्ट करना सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कॉलम को कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमें इस टेबल के सबसे लास्ट वाले कॉलम के आगे कॉलम को इंसर्ट करना है। जहाँ भी आपको कॉलम इंसर्ट करना है या जिसके आगे, वहाँ अपने पॉइंटर को लेकर जाएँगे और क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर आएँगे और फिर कॉलम लिखे हुए ऑप्शन पर जाएँगे और क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको कितने कॉलम चाहिए वह नंबर यहाँ पे दे सकते हैं, क्योंकि हमें एक ही कॉलम इंसर्ट करना है तो नंबर ऑफ कॉलम एक ही रहेगा। और पोजीशन इसमें बिफोर और आफ्टर, क्योंकि हमें लास्ट वाले कॉलम के आगे कॉलम इंसर्ट करना है तो आफ्टर सेलेक्ट होगा और उसके बाद ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक और कॉलम इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस कॉलम के अंदर हमें टोटल टाइप करना है तो हम टोटल टाइप करेंगे। इस तरह से आप कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आइए सीखते हैं कि हर एक स्टूडेंट के मार्क्स को टोटल कैसे करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि एक स्टूडेंट के मार्क्स का टोटल कैसे निकालते हैं। आप अपने पॉइंटर को टोटल वाले सेल के नीचे यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद टोटल के लिए फॉर्मूला टाइप करेंगे, जो कि होता है इक्वल टू यानी कि बराबर का साइन और फिर एस यू एम सम। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को जहाँ से सब्जेक्ट के मार्क्स शुरू हो रहे हैं वहाँ पे अपने पॉइंटर को रखेंगे या लाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर यहाँ से ऐसे माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा के रखेंगे और फिर उसे ठीक उसी बॉक्स के अंदर जिस स्टूडेंट का मार्क्स आप निकाल रहे हैं उसी के सेल के अंदर सीधा रखेंगे और उसे ड्रैग करेंगे, जिससे कि जितने भी मार्क्स या जितने भी सब्जेक्ट होंगे वह सारे सेलेक्ट हो जाएंगे और टोटल वाले सेल के नीचे ऐसे लिखे हुआ आ जाएगा। उसके बाद आप एंटर बटन का उपयोग करेंगे, जिससे कि टोटल हो जाएगा। तो इस तरह से आप टोटल को निकाल सकते हैं। क्या आप सभी बता सकते हैं एक्सपोर्ट एज पीडीएफ से क्या होता है और पीडीएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? एक्सपोर्ट एज पीडीएफ से आप अपने राइटर के फाइल को पीडीएफ में बदल सकते हैं। अब आप सभी अपने फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करके दिखाएं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पीडीएफ में फाइल को कैसे कन्वर्ट करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इस फाइल को पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फ़ाइल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद आप एक्सपोर्ट एज पीडीएफ लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए और फिर क्लिक कर दें यहाँ पे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप एक्सपोर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक और बॉक्स ओपन होगा। आपको अपने फ़ाइल को सेव करना है, क्योंकि आप इस फ़ाइल को डेस्कटॉप पे सेव करेंगे तो एड्रेस बार के अंदर से या यहाँ से इसका डेस्कटॉप सेलेक्ट करें और उसके बाद आप इस फ़ाइल का नाम यहाँ पर टाइप करें। जो अनटाइटल्ड वन लिखा हुआ है उसे डिलीट करें बैक स्पेस की के द्वारा और फिर आप अपने नाम के द्वारा या अपने नाम से इस फ़ाइल को टाइप करें। हमने इस फ़ाइल को कंप्यूटर पीडीएफ के नाम से टाइप किया है, यानी कि सेव किया है। उसके बाद सेव लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि अब आपका यह फ़ाइल पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है, इसलिए आप सभी अपने राइटर के फ़ाइल को अपने नाम से और आज के डेट के साथ सेव करें और फिर अपने फ़ाइल को क्लोज करें और सिस्टम को प्रॉपरली शट डाउन करें। अब आप सभी का रिटन टेस्ट लिया जाएगा, जिसके अंदर 20 से 30 तक प्रश्न पूछे जाएँगे। रिटन टेस्ट में आपको पास होना अनिवार्य है। अगर आप इस भाग के रिटन टेस्ट में पास नहीं होंगे, फिर आप अगले भाग के लिए पास नहीं माने जाएँगे। इसलिए आप सभी रिटन टेस्ट में उपस्थित रहें।